आज हर कोई जब भी स्टेक्स जाता है या बड़े नेता बनने के लिए अपनी शुरुवात करता है तो बात करते हैं मेटकर जी की कांशुराम जी की अम्मायती जी की और लिकिन जब घर में देखा जाए तो उनके ड्राइंग रूम में देवी देवताओं की मूर्तियां देखिए बाबा साब ड्राइब और समस्यां का समाधान नहीं हो सकता तो बाबा साब ने अपने समाज को समझाने के लिए ये बार-बार कहा कि मंदिर की जगह आप बिध्यालों में यह इंट्री करो ना कि मंदिरों में लेकिन बाबा साब ने तो अपनी बात को रखा पूरे समाज के आगए रखा लेकिन सबसे बड़ी बात यह होती है किस अमाज क का जो इसतर होता है ou वह सारकासाराрь जो हमारे देस्ब्ेस की राजनीती होती है जो के जो सर्वे सर्वा जो लोग होते हैं देश को चलाने वाले उसको फॉलो करता है समाथ यह तो सभी जानते हैं ठीक है लेकिन आज आज आदी के बाद में जितनी भी सरकारे रहीं ठीक है वो लोग क्या करते हैं कि बाबा साथ डाक्टर बीमरा ओंबेटकर ने संविधान की र तो समाज के लोग कहां से उस आइडियोलोजी को समझेंगे आज आप देख लो आज नवरात्रे चलते हैं तो सरकार की तरफ से बड़े बड़े दूर्गा पंडाल लगाए जाते हैं राम लीला पेस की जाती हैं प्रस्तुत की जाती हैं करोडो करोडो अर्गो रुपया उ बाबा साथ डाक्टर बीमराव अमबेटकर जी के नाम पर तो इस बात से समझा जा सकता है कि आज भी समाज को तागत ये लोग नहीं देते हैं जो दलित समाज है ये कभी नहीं चाहते कि पढ़ लिख करके वह सिक्षित बनें पाखंड बात को छोड़े कि को यह जानते हैं कि जब तक पाखंड रहेगा तब तक इनकी दुकाने चलती रहेंगी तो इनकी दुकानों को इनको डर रहता है कि इनकी दुकाने अगर बंद हो गई अगर सभी लोग अमबेटकर बादी बन गए तो हमारा क्या होगा हमारा तो बिल्कुल आस्तित भी खतम हो जाएगा तो इनको डर सबसे ज़्यादा बाबा सान के संविधान से लगता है बाबा साब के बिचारों से इंको डर लगता है इसलिए तो ये लोग बाबा साहब के जयनती नहीं मनाते हैं और जो दानoireंदर नेद्र मोदी कि बाबा साहब अंबेट कर भारत के रतनी थे उन्होंने देश को क्या नहीं दिया बाबा साहब ने उन्होंने ऐसे ऐसे मंत्राले उन्होंने अपने समिधान के अंदर बाबा साहब ने दिये तो कि बाबा साहब का कोई बजूदी नहीं इस देश के अंदर तो यह लोग किसे इनके फेवर में आजाए तो आपका जो कोशन था ना के इनके ड्राइंग रूंग में देवी देवताओं की फोटो यह हमेशा चाहते हैं कि दलितों का ब्रेंड वाश किया जाए ऐसी भागवत बड़े-बड़े पंडाल लगाए जाए जित्में दलित समाज ज्यादा स मतलब ताकि यह लोग सिक्षा के अस्तर पर आगे नहीं जाएं यह लोग मनुबाद की तरफ बड़े ताकि इनकी धरम की जो दुकाने वो चलती रहे और फिर धरम के नाम पे यह लोग अपनी राजनीती करते रहे वो तो धन्य है बेनकुमारी मायवती जी जो आज भी इस का परदा फास करने के लिए बार बार चुनाओ लड़ती है वो बार बार उन्होंने लोगों को यही समझाने को जिस करती है साब माने वर कांसी राम साब ने भी लोगों को यही समझाया था कि इन मनुबादियों के चक्कर में ना पड़े यह मनुबादी लोग सिर्फ अप जर्म में कभी कभी देवी देवताओं की फोटो मिल जाती है खेर यह जाता दिन नहीं चलने वाला अब जो यूथ है जो दलित समाज से यूथ जो पढ़ रहा है और इनलों ने जो दलित समाज का जो कोटा है उस पर भी तो कई पर्शेंट किताब वाथ बिट लगा दीया तो यह कभी नहीं से सरकारिए और दलित समाज जो सिक्षा रहां। या राजनेती की इस्तर में ृवाहय है वह राजनी को ये इसको आगे बढ़ने देना यह जानते हैं कि जुन्हान बात की युवाहों की तो युवाएं के जो नेता आते VOICE 10 गեղ का नतीजहिक नतिजह मायोती जी को ग्राने का देखिए यह जो कैंदमें सरकारे या दूसरे कि कशिम राजनीती है ना इनकी राजनीती अलग तरह की राजनीती है जितने भी जो नेता मायवती जी के जो नेता होते हैं बहन जी के या जो चले जाते हैं दूसरी पार्टियों में या वह बहन जी की बुराई करते हैं उनको खरीदने की कोशिस की जाती है आज देश में क्या चल र लेकिन देश में लगाने के लिए इनके पास पैसा नहीं है तो यही कारण होता है जो हमारे बोले बाले बिधायक और सांसद होते हैं या तो उनको धमकाया जाता है या फिर उनको पैसे से खरीदा जाता है या फिर उनको यह कहा जाता है कि तुम पर यह केस लगा देंगे यह मुकतमा लगवा देंगे, यह कर देंगे, तुम उनका साथ चोड़ दो, उनकी बुराई करो, इसलिए जो पावर है, यह पावर का दुरूपयोग करते हैं यह लोग, इस बएसे बहन जी की यह लोग उनसे बुराईया करवाते हैं, और उनको धमकाया जाता है इस तरीके से, क कि नहीं, दो नहीं, पूरे पांस जा रहे हैं, पूरे छे जा रहे हैं, कहां से इतना पैसा आ रहा है, इन लोगों के पास में, कौन देता है इनको पैसा, यह आपका और हमारा पैसा ही तो है, जिससे ही लोग सरकार खरीते हैं, लेकिन देश में लगाने के लिए इनके पास पैसा नहीं है विधायक और मंत्रियों को करने के लिए इनके पास में पैसा है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले